Hello and welcome to foodfied, यहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है बची हुई रोटी से gulab jamun. जी हाँ, कई बार ऐसा होता है ना कि सुबह रोटियां बच जाती हैं तो समझ में ही नहीं आता कि इनका करें क्या। मतलब डेली वही, या तो रोटी दही के साथ ऐसे खा लो, या फिर उसका आ, पुलाव बना लो रोटी का, या फिर उपमा बना लो, या सैंडविच बना लो। I mean हैं बहुत से ऑप्शन हैं, बट मिठाई बनाना बहुत ही इंटरेस्टिंग काम हो गया आज तो। एकदम टेस्टी वाले यहाँ पे gulab jamun बनकर रेडी हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, और लगता भी नहीं है कि ये मैंने बची हुई रोटियों से बनाया है। सबने बहुत ही मज़े लेकर खाए और सबको इतने ज़्यादा ये पसंद आए कि उनको पहचानना भी मुश्किल हो गया कि ये मैंने बची हुई रोटियों से उनको बनाकर खिलाया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने रोटियाँ ली हैं ये बची हुई, तो इनको मैंने थोड़ा सा कड़क कर लिया, मतलब तवे पे छोड़ दिया इनको थोड़ा गर्म करके, तो ये इस तरीके से थोड़ी कड़क हो गई, जिससे क्या होगा ना ये मिक्सी में पीसने में आसानी हो जाएगी और बहुत ही एक फ़ाइन इसका पाउडर बना लेंगे हम। और इसको अच्छे से मिक्सी में चलाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, छानेंगे, क्योंकि हमें इसका बहुत ही फ़ाइन हमें पाउडर चाहिए। तो चलिए फटाफट सारी रोटियों को हम मिक्सर जार में डाल लेते हैं और फिर इनको पीस लेते हैं। तो आप इस अगर बिना इनको कड़क किए अगर पीस रहे हो, चूरमा टाइप कर रहे हो, तो एक बार कढ़ाई में चलाकर फिर इसको पीस सकते हो, फिर पाउडर बना सकते हो। मतलब काफ़ी अलग अलग तरीके से आप इसको पाउडर कर सकते हो। बट हमें क्या है ना, ड्राई जैसे आटा होता है ना वैसा पाउडर चाहिए, गीले वाला नहीं चाहिए। तो देखो छान छान कर हम इस तरीके से पाउडर इसका निकाल लेंगे। जो बचा हुआ है इसको फिर से मैं मिक्सी में चला लूँगी और फिर इसको पीस लेंगे एकदम अच्छे से। मेरी मिक्सी एक्चुअली पीस नहीं पाई, अगर आपकी मिक्सी अच्छे से पीस देती है तो आप पूरा यूज़ कर सकते हैं, बट मेरी जो मिक्सी है वो थोड़ा सा पता नहीं क्यों <laughs> पीसने में थोड़े नाटक कर रही थी। तो जितना मुझसे पीसा गया मैंने उतना पाउडर ये ले लिया। तो अभी मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं ले रही हूँ मेजरिंग कप। तो ये वन कप के बराबर है। आप कोई भी कटोरी का माप ले सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग सारे ingredients ले सकते हैं। तो देखिए इसमें मैं ये सारा जितना भी हमने पाउडर बनाया है वो मैं ले लूँगी। और उसके बाद मैं क्या करूँगी, क्योंकि हमें ये वन कप करना है तो इसमें बाकी जो है मैं गेहूं का आटा मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इसको पूरा भर लेंगे, जितना हमें चाहिए उतना गेहूं का आटा हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए हमारा जो कप है वो हो गया। अभी ये हम ले लेंगे। अब हम क्या करेंगे, लेंगे दूध। तो यहाँ पे मैं वैसे तो वन कप मैंने दूध लिया है, बट इस पूरे प्रोसेस में वन कप जितना दूध नहीं लगता है, थ्री फोर्थ कप के बराबर दूध हमारा यूज़ होगा। बहुत ज़्यादा इसमें दूध की भी ज़रूरत नहीं होगी। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें मिक्स करेंगे और इसका आटा गूँथ लेंगे। बहुत ज़्यादा ढीला भी नहीं गूँथना है, बहुत ज़्यादा हमें टाइट भी नहीं रखना है, क्योंकि हम इसमें बाकी और भी ingredients मिक्स करने वाले हैं। तो अगर थोड़ा सा अभी इस टाइम पे ढीला हो भी रहा है तो बाद में आपको दूध मिक्स करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये लीजिए, अब हम क्या करेंगे, पहले चाशनी बना लेते हैं और हमारे जो आटा है तब तक रेस्ट कर रहा है पूरा दूध में भीग जाएगी रोटी तो और भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो मैंने वन कप जितना चीनी लिया है, इसमें वन कप पानी डाला है और थोड़ा सा इलायची अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको चीनी को गलाएंगे। बहुत गाढ़ी आपको चाशनी नहीं बनानी है, gulab jamun की चाशनी आपको पता है थोड़ी चिपचिपी सी होती है, बस उतना ही हमको रखना है। थोड़ा सा मैं इसमें केसर डाल रही हूँ ताकि जो कलर है वो भी अच्छे से आ जाए। अगर आपके पास केसर नहीं है तो हल्का सा आप कोई भी येलो फूड कलर या फिर हल्की सी ना हल्दी भी डाल सकते हो, उससे भी कलर आ जाता है। बट मेरे पास केसर था तो मैंने केसर ही डाल दिया और बस इसको अच्छे से पका लेंगे। और हमारी चाशनी जो है देखिए अच्छे से चीनी गल गई है, ऑलमोस्ट तैयार हो रही है चाशनी। और बस इसको गर्म करके छोड़ देंगे साइड में, मतलब गैस बंद कर देंगे और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगी। अब हम देखते हैं हमारी जो रोटी है वो भी दूध में अच्छे से गल गई है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं ले रही हूँ मिल्क पाउडर। अब खोया तो हर किसी के घर में नहीं मिलता ना, और आसानी से आसपास भी नहीं मिलता है, बहुत मुश्किल से मिठाई की दुकान पे या फिर आपको ऑर्डर देकर बनवाना पड़ता है। लेकिन मिल्क पाउडर जो है वो आपको आसानी से मिल जाएगा कोई भी दुकान पे, राशन की दुकान पे, या फिर आप पतंजलि का भी ले सकते हो। वो मैंने लिया है एक कप। इसके साथ ही मैंने बेकिंग सोडा लिया है आधा चम्मच और एक चम्मच जितना मैंने घी लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम करेंगे मिक्स। तो बेसिकली हमें एक सॉफ्ट सा इसका डो बनाना है। थोड़ा सा दूध हम यूज़ करेंगे और फिर इसको हाथों से अच्छे से मसलते हुए इसका आटा गूंथ लेंगे। तो इससे क्या होगा ना, एक तो जो आटा है वो बहुत अच्छे से गूंथा जाता है जब आप हाथ का यूज़ करते हो, और आपको कंसिस्टेंसी भी पता चल जाएगी कि कितना हमें टाइट रखना है या कितना सॉफ्ट रखना है। बहुत ज़्यादा टाइट ना करें, अदरवाइज़ आपकी जो gulab jamun है वो फटेंगे आप फ्राई करोगे तब। और बहुत ज़्यादा इसको ढीला भी नहीं रखना है, वरना आप शेप नहीं दे पाओगे उनको। तो ऐसा सा ही हमें आटा इसका बनाना है। तो चलिए अब क्या करेंगे, थोड़ा सा लेंगे हम घी हाथों पर, अच्छे से इसको मसल लेंगे और अब बनाएंगे हमारे gulab jamun. तो आप वैसे तो देखो ओवल शेप में भी आते हैं, बच्चों को अट्रैक्टिव इसको बनाने के लिए आप कोई भी शेप दे सकते हो। मैं क्योंकि gulab jamun राउंड राउंड ही हमें ज़्यादा सुंदर लगते हैं तो मैं इसको राउंड राउंड ही शेप दे रही हूँ। बाकी ओवल शेप भी आप इसको दे सकते हैं, अपनी पसंद से कोई भी शेप आप दे लो। खाने तो gulab jamun बोलकर ही है, <laughs> बाकी आप अपने पसंद से कैसे भी इनको कर सकते हो। मैंने बना दी है इनकी इस तरीके से छोटी छोटी राउंड बॉल, और आप चाहो तो मिनी gulab jamun भी बना सकते हो, एकदम छोटे छोटे। ये देखो मैंने छोटा सा इसमें डालकर देखा है, तेल हमारा हुआ है कि नहीं। आप घी में चाहो तो घी में भी फ्राई कर सकते हो। बिल्कुल एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इन्हें पकाने हैं।
बेसिकली लो फ्लेम पे ही पकाना, अदरवाइज़ अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से जल जाएंगे। तो फ्लेम जो है वो लो ही रखनी है हमें और हल्के हाथों से इनको अलट पलट करके हमें पका लेना है। चाहो तो इनको काला जामुन जितना आप फ्राई कर सकते हो, चाहो तो इन्हें ब्राउन रख सकते हो। आइए आपके ऊपर है जैसे भी आप इनको बनाना चाहो। और अगर आपको अंदर इनके फिलिंग वाले पसंद हैं तो आप इनमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स की फिलिंग भी कर सकते हो, तो एकदम मार्केट वाले टाइप बन जाएंगे ये। और बस इनको अच्छे से इस तरीके से सुंदर सुंदर सा हम फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए एकदम लग रहे हैं ना मार्केट जैसे gulab jamun. तो चलिए फटाफट इनको चाशनी में डालते जाते हैं और इतने राउंड राउंड ये लग रहे हैं ना, एकदम देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। तो फटाफट हमने सारे जो gulab jamun हैं इसमें डाल दिए और अच्छे से इनको चला दिया। गरम गरम चाशनी में डालते ही ना ये पूरी चाशनी अंदर तक पी लेते हैं और काफ़ी अंदर से जूसी हो जाते हैं। तो ये लीजिए हमारा सेकंड बैच भी इसमें आ गया है और हमारे gulab jamun जो हैं बहुत ही टेस्टी से रेडी हैं। अभी चलिए सर्व कर लेते हैं इन्हें। तो देखिए ये कितना सुंदर लग रहा है दिखने में, खाने में उतने ही टेस्टी, और कोई बता भी नहीं पाएगा कि आपने इन्हें बची हुई रोटियों से बनाया है। तो आप कभी भी जब बची हुई रोटियां आपके पास हो ना और मेहमान भी आए हुए हों तो आप ये बनाकर उनको दे सकते हो, वो बता भी नहीं पाएंगे आपने ये बची हुई रोटियों से उनको बनाकर दिया है। मुझे तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई, मेरे घर वालों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आई और उन्होंने यकीन भी नहीं किया कि उनको मैंने बची हुई रोटियां खिलाई हैं इस फॉर्म में। तो बस आप भी ट्राई करें और मुझे बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। बाकी leftover recipes मेरे चैनल पे और भी बहुत सारी हैं, आप उनको भी ट्राई कर सकते हो। और रेसिपीज़ चाहिए तो सब्सक्राइब करो एंड बेल आइकन दबाओ ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी डालूँ आप तक पहुँच जाए। Thank you, bye bye.